दोस्तों आज हम आपको जो बिस्कित बनाने के प्रोसस दिखा रहा हूँ है वो है multi-grain biscuit है जो प्रिमियम क्वालिटी में आते हैं, healthy biscuits में आते हैं, pure ghi में बनाये जाते हैं तो इसकी तो प्रोसेस में आपको भी दिखाई रहा हूं कि हमारा एक हेल्थी बिस्कित जी हमारे पास टोटल रेंज है उनमें से एक बिस्कित की प्रोसेस अभी बता चलेगी और आपको इतना भी रिक्वेश्च है कि आप जहां से भी वीडियो देख रहा है प्लीज अपने प्रोड़क्त बनाते रहेंगे और हम फ्यूचर में अभी प्रोड़क्त थोड़ी बढ़ा बने भी वाले हैं उसका भी वीडियो आपको बताएंगे तो आईए देखते हैं अब हमारी जो प्रोसेस है यह मल्की मल्टी ग्रेंड बिस्कित की वह उसके चलते हैं और वह आप उसको मिश्रान को मिक्स किया जा रहा है यह हमारी हेल्टी बिस्कित केटेगरी में आता है जो प्रीमियम बिस्कित साथे हो आता है आप देख रहे हैं यह जो मिश्रान यह भी मिक्स हो रहा है कि यह जो मिश्चनल बन रहा था उसके अंदर अमदे थोड़ा डूड डूड़ा है दूड के बाद अभी मल्टी ग्रेन आटा डाला जा रहा है कि मटी क्रेन आटा डालने के पाद फिर से प्रोसस शुबू करेंगे मिलाने की आप देख रहा है कि अब यह मिक्स हो रहा है बचा हुआ आटा चितना भी था हुआ पूरा डाल रहे है यह 2 किलो मल्टी क्रेन आटा का बिसकी डम बना रहा है इसको प्रफर एक दम मिक्स करने देंगे अभी थ20 कि अब लास्ट-TAK अपको धीरे-धीरे दिखाई दिए रहा होगा नियंक ते दिरे-धीरे मिक्स हो रहा है अचिंप और यह देखए जो आठा आमने मशील में मिक्स किया था उसको ठीबल पर लिया गया है उसको अब आग़ अंतों से मसल कर मिस्ट किया जाएगा टेबल पर यह भी प्रोसस आप देख रहा है यह आप देख सकते हैं कि आटे को पूरी तरब मिस्ट कर दिया गया है टेबल पर आथों से मिसल कर किया है अब यह बिस्किट को टेबल पे भिछा और फिसको भी डेंगे इसका अटैप ठोड़ा अलग है शायद पहले उसका वीडियो रख़ा तहब आपने देखा उगा तो देखा उगा ने तो अभी हम जो भी गिराएंगे तब आपको मैं दिखाओंगा कि इसका स्येप कौन सा है किस तरह स्येप करते है यह जो मल्टी ग्रेंड बिस्कीट का आटा जो हमने तैयार किया है उसको हम अभी टेबल पे बिचा रहा है यह मैनुली प्रोसेस है आप देख रहा है इस तरह पूरे टेब यह देख रहा है अभी मेन्यूली हाथों से किया जा रहा है नीचे जो आटा डाला जा रहा है वो भी हम मैदा का यूज़ नहीं प्रिमिमें देणा के इस या यानि हम हेल्टी बिस्कित गोल के देते है वो प्योर्र वीस्कित यह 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 लगी बिस्कृट नमारी एक प्रीमियम केटेगरी में आता है यह देखे थोड़ा सा आटा पहले टेबल पर डाला मल्टी ग्रेण आटा अब उसको कच्चा मावा है उसको श्प्रेड कर रहा है यानि बिचा रहा है यह जो मल्टी ग्रेण बिस्कीट का कच्चा मुट वाइब तील डाल रहा है यह गारीशिंग के लिए होता है मगर वह हेल्थी ही होता है यानि कोई अनहल्थी प्रोड़क्स यानि अनहल्थी आइटम कुछ भी हम उसमें इस्तमाल नहीं करते यह देखे मैं आपको दिखाता हूं नस्दिक से वाइट तील कि अब यह वाइड तील लगा कि उस पर हल्के आथों से बेलन लगा जाएगा, यानि की बेला जाएगा उसका रिजन है कि यह जो तील है वो आटे के साथ चिपक जाए, मगर यह process एकदम हलके आतों से करने है अगर ज्यादा प्रेस करेंगे या ज्यादा वजन देंगे तो यह पूरा आटा टेबल के साथ चिपक जाएगा फिर बिस्कीट उठाएंगे यानि कि जब भी बिस्कीट उठाएंगे यानि शेप देंगे तब यह बाहर नहीं निकलेग तो इसका खास द्यान रखना है अभी यह बिच्छाए हुए मावे से अपने मोल्ड मोल्ड लेके उसको बिस्कीट का शेप देके प्लेट में रख रहा है यह आप देख सकते हैं कि पूरी तरह यह बिस्कीट का शेप हमारे यहां इस तरह होता है यानि समझो ते यह कि देखें यह फिर से बिस्कीट लेना शुरूब हो गजा है यह आपको दिखाई दे रहा है कि यह देखें तीन प्लेटे तो अल्लेरी भर गई है अभी चौथी प्लेट का काम चालू है कि यह प्लेटे भर जाने के बाद इसको भी हम प्री हीट हो चुके ओवन के अंदर डालेंगे उसको भी वह भी मैं प्रोसस्स आपको दिखाऊंगा आप वीडियो पे बने रही है कि कॉल्टी ग्रेंट बिस्किट की प्लेटे तयार है वह में प्री हीट हुए वे ओन में डाल रहे है यह बिस्किट भी 180 से 200 दिगरी के आसपास रहेगा और कितने मिनिट के तक रखेंगे सर 20 मिनिट के आसपास तक यह रहेगा जो हम बीच में खोल के देख लेंगे एक दो मिनिट प्लस माइनस हो सकती है यह हमारे मल्टी ग्रेंड बिस्किट बनके तयार हो चुके है अभी यह वोन में से निकाल रहे है हम अभी दूसरा डेक का था उसको बनने में शायद थोड़ा टाइंग लगेगा ऐसा लग रहा है अभी आएड़ा के थाउड़ा का लगेगा बनके अच्छा बनके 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 दोड़ा प्लस में प्लस में प्लस में सकती है